इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप गूगल स्विच एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, इंस्टॉल करने के बाद उसे जब ओपन करने जाते हैं यहाँ पर, तो इस तरीके से लिखकर आता है turn on switch access, go to accessibility settings to turn on the new version you installed. तो आपको करना क्या है, सिंपली सेटिंग्स के ऑप्शन पर चले जाना है। यहाँ आप जनरल के ऑप्शन पर ही रहें, बिल्कुल नीचे की तरफ आप देख पाएंगे Switch Access का ऑप्शन, क्लिक कर लें इस पर और यहाँ से Switch Access इनेबल कर लें और यहाँ पर अलाउ पे क्लिक कर दें। इसके बाद Switch Access का आपको आगे ऑप्शन देते जाएगा, आप यहाँ से नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएं एंड इसके बाद आप जो भी करना चाहते हैं सेटअप यहाँ से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।